है। तो मान लो M1 और M2 के हैं, पर अलग अलग हाइट से ड्रॉप कर रहे हैं। जैसे मान लो पहले ये ले लेते हैं अपन M1 वाला, ये ले लेते हैं अपन M1 वाला, ठीक है? और इस M1 वाले को हम ड्रॉप कर रहे हैं। ये सरफेस हो गई, ये सरफेस ले लेते हैं, ये सरफेस, ठीक है? तो M1 वाले को अपन ड्रॉप कर रहे हैं H1 हाइट से। कितनी हाइट से? H1 हाइट से ड्रॉप कर रहे हैं। तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी बोलो? ज़ीरो होगी। इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होगी और इसका एक्सेलरेशन कितना होगा बोलो? प्लस का जी होगा। आ रहा है ना समझ में? तो हम इसके लिए लिखें कि for for mass for mass M one M one वाले के लिए लिखे अगर अपन टाइम निकालना अपन को तो एस is equal to क्या करेंगे? U T plus half A T square कर देंगे, कर दोगे ना? ठीक है? अब इसके लिए जो टाइम है अपन मान लेते हैं टाइम कितना है? टी वन है है ना? तो एस कितना हो जाएगा? एस तो एच वन हो जाएगा। इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी, ये वन बाय टू आ जाएगा, ये जी आ जाएगा और ये टी वन का स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं टी वन स्क्वायर निकालूं तो T one square is equal to कितना आ जाएगा? टू एच वन ठीक है? Two H one divide by G आ जाएगा, ये फ़र्स्ट इक्वेशन आ जाएगी। ये तो हो गया अपने लिए मास एम वन अब मान लो कोई दूसरा है उसको किसी और हाइट से, ये एम टू वाला है, ये एम टू वाला है, इसकी जो हाइट अलग है। अच्छा मास वास दोनों के सेम है, मास जो है दोनों के सेम है, ठीक है? अभी हाल, अभी इस केस में तो अब इसमें इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी जाएगी? ज़ीरो हो जाएगी। इसका एक्सेलरेशन क्या होगा? प्लस जी होगा। और इसके लिए जो हाइट है, हाइट कितनी ले लेते हैं अपन? H2 ले लेते हैं। हाइट कितनी ले लेते हैं? H2 ले लेते हैं, ठीक है? तो अगर हम ये सेकंड वाले मास की बात करें, for mass for mass M2 M2 की अगर मैं बात करूँ तो M2 के लिए फिर वापिस वही लगा दो। M2 के लिए हाइट कितनी हो जाएगी? H2 हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी, ये वन बाई टू आ जाएगा, ये जी हो जाएगा और ये हो जाएगा T2 का स्क्वायर। तो यहाँ से T2 is equal to कितना आ जाएगा? Two H two divide by G. ये आ गया आपका T2 का स्क्वायर, ये सेकंड इक्वेशन आ गई। अगर अपन T1 और T2 का रेशियो लें, T1 का स्क्वायर डिवाइड बाय T2 का स्क्वायर, तो यहाँ से कितना आ जाएगा? T1 का स्क्वायर कितना था? Two H one divide by G था, और T2 का स्क्वायर कितना? Two H two divide by G है। जी से जी कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो आपका इसका जाएगा H one divide by H two आ जाएगा। तो यहाँ से आप देखें कि T one divide by T two जो है इसका रेशियो कितना आ गया? अंडर रूट, या आ गया आपके पास H one divide by H two, ठीक है। T one divide by T two जो है उसका रेशियो क्या आ गया? H one divide by H two. ये तो पहली बात हो गई, ये तो रेशियो आ गया। अब ये कह रहे हैं कि रेशियो, ये क्या कह रहा है? One of the object is hollow and the other one is solid. फिर ये कह रहा है बोथ ऑफ़ देम होलो। तो देखो जो ग्रेविटेशनल, वापस से ये तो दो चार बार अपने पास पहले बहुत बार कॉन्सेप्ट आ गया कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होती है G M upon R square. तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है वो डिपेंड ही नहीं करती है किस पे, बॉडी पे। जो बॉडी फ्री फॉल हो रही है उस पर वो डिपेंड ही नहीं करती है। तो जी तो क्या है, सेम रहेगा। अब जी अगर सेम रहेगा, जी जो है वो सेम रहेगा, बॉडी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है, तो जी सेम रहेगा तो रेशो भी अपना क्या रहेगा, सेम रहेगा। आया समझ में? पर रेशो आपको निकाल के बताना पड़ेगा। रेशो है T one upon T two is equal to क्या आएगा, under root H one upon H two आएगा। आया समझ में नहीं आया बोलो?
क्लियर है? आया समझ में? हाँ? समझ में आया ना बेटा?
Yes sir.
हाँ। अब मैं आपको इसका एक लास्ट क्वेश्चन है ये, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं स्टार लगा देता हूँ आपको। मैं आपसे बार बार कह भी रहा हूँ तो इन क्वेश्चंस को आपको ज़रूर करना है। देखो, ध्यान से सुनो क्वेश्चन क्या कह रहा है। फ़र्स्ट पार्ट कर रहे हैं अपन इसका ए पार्ट ये क्या कह रहा है? A cube of side five centimetre कोई क्यूब है उसकी साइड आपको दे रखी है फाइव सेंटीमीटर ठीक है? Is immerse in water and then in saturated salt पहले उसको वाटर में इमर्स करा, फिर सेचुरेटेड सॉल्ट में करा। तो वाटर की डेंसिटी में रो डब्ल्यू ले लेता हूँ और सेचुरेटेड सॉल्ट की डेंसिटी एस ले लेता हूँ। एस मतलब सॉल्ट मुझे बताओ किसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, वाटर की या सॉल्ट की? तो सेचुरेटेड जो सॉल्ट वाटर है, उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, ध्यान रखना आप। ठीक है? सेचुरेटेड जो सॉल्ट वाटर है, उस सॉल्यूशन है, उसकी डेंसिटी जो है वो ज़्यादा रहती है वाटर से। In which case will it experiences the greater buoyant force तो आप देखो बायंट फोर्स जो होता है बायंट फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? Rho and V and G समझ रहे हो बात को? बायंट फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो रो वी जी होता है। रो वी जी अब देखो जी अगर आप अर्थ पर एक्सपेरिमेंट कर रहे हो अर्थ पर ही एक्टिविटी कर रहे हो तो जी तो आपका कांस्टेंट हो गया। जी क्या हो गया? कांस्टेंट हो गया। अब जो क्यूब है क्यूब को आपने पूरा का पूरा डुबो दिया वाटर या सॉल्ट में तो जो वॉल्यूम जो डिस्प्लेस्ड हुआ है वो भी सेम हो गया। वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड है वो भी सेम हो गया। जी तो कांस्टेंट है ही। तो बायंसी फोर्स यहाँ पे किस पे डिपेंड कर रहा है? डेंसिटी पर। समझ रहे हो बात को? तो जिसकी डेंसिटी ज़्यादा उसमें बायंसी फोर्स भी ज़्यादा। तो किसकी डेंसिटी ज़्यादा है? बोलो सॉल्ट की है वाटर की? बोलो सॉल्ट सॉल्यूशन की है वाटर की? जल्दी बताओ।
Salt salt sir
Water की।
तो तो बायंसी फोर्स किसमें ज़्यादा होगा?
salt
F B will be more बोलो F B will be more in in saturated in saturated salt solution. आया नहीं आया समझ में? आया नहीं आया बोलो। आई बात समझ में? ये आंसर बन गया आपका ए ए का यहाँ तक का आंसर। अब देखो इसके आगे नेक्स्ट क्या कह रहा है, इस जगह से पढ़ते हैं हम। If each side of the cube is reduced to four centimetre अगर हर एक साइड जो है फोर सेंटीमीटर से रिड्यूस कर दे and then immerse in water what will the effect on the buoyant force experience तो ये कह रहे हैं कि अगर उसकी आपने साइड रिड्यूस कर दी, ये ए का फ़र्स्ट पार्ट सॉल्व कर दिया आपने, अब ए का जो है मैं सेकंड पार्ट बता रहा हूँ। अगर साइड रिड्यूस कर दी तो वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, बोलो। बोलो यस और नो। अगर साइड आपने रिड्यूस कर दी तो वॉल्यूम भी रिड्यूस हो जाएगा ना उसका क्यूब का, हो जाएगा।
Yes sir.
और वॉल्यूम अगर रिड्यूस हो गया तो बायंसी फोर्स क्या होता है, बायंसी फोर्स तो होता ही है रो वी जी। बायंसी फोर्स जो होता है वो तो वॉल्यूम के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है। अगर वॉल्यूम रिड्यूस हो गया तो बायंसी फोर्स भी क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो बायंसी फोर्स क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगा। कर दोगे आंसर इसका, यहाँ तक आंसर कर दोगे, बायंसी फोर्स क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। आई बात समझ में, क्लियर है, आ रहा है समझ में यहाँ तक?
ठीक है तो ये तो इसके ए पार्ट का आंसर है।
Yes.
अब इसके बी पार्ट का आंसर देखते हैं अपन। तो बी पार्ट क्या है? अब बॉल वेइंग फोर किलोग्राम एक बॉल है जिसका आप ये देखना किलोग्राम में दे रखा है तो किलोग्राम मतलब मास दे रखा है उस बॉल का तो मास कितना है? फोर किलोग्राम है, ठीक है? ऑफ़ डेंसिटी तो बॉल की जो है डेंसिटी दे रखी है, जो बॉल है उसकी डेंसिटी दे रखी है, ये कितनी है? Four thousand kilogram divide by metre cube है, समझ में आ रही है बात? Is completely immerse in water तो वाटर जो है वाटर की डेंसिटी दे रखी है आपको, वाटर की डेंसिटी कितनी है? One thousand kilogram divide by metre cube है। Find the force of buoyancy on it buoyancy force आपको बताना है कितना लगेगा तो बायंसी फोर्स जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है? डेंसिटी ऑफ़ फ्लूइड फ्लूइड क्या है? वाटर फिर क्या आता है? वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड ठीक है, और यहाँ पर आ जाता है जी ठीक है। अब मुझे बताओ कि यहाँ पर डेंसिटी ऑफ़ वाटर कितना है? वन थाउज़ेंड है, ठीक है। वॉल्यूम कैसे निकालोगे? तो देखो पूरा का पूरा उसको इमर्ज कर दिया, ध्यान से समझना, पूरा का पूरा उस बॉडी को इमर्ज कर दिया तो वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड क्या होगा? वॉल्यूम ऑफ़ बॉडी के बराबर होगा कि नहीं होगा? आ रही है बात समझ में? अगर उसको कंप्लीटली इमर्ज कर दिया ना अपने वाटर में तो वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड जो होता है वो वॉल्यूम ऑफ़ बॉडी के बराबर होता है। और वॉल्यूम ऑफ़ बॉडी कैसे निकालोगे? तो density of a body is equal to क्या होगा? Mass of a body divide by volume of a body. तो यहाँ से वॉल्यूम ऑफ़ अ बॉडी कितना जाएगा? Mass of a body divide by density of a body. आई बात समझ में नहीं आई यहाँ से लेके यहाँ तक? आ रहे समझ में? भाई अगर उसको पूरा का पूरा आपने इमर्ज कर दिया है ना, तो जो वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड है वो वॉल्यूम ऑफ़ बॉडी के बराबर हो जाएगा।
Yes sir.
तो यहाँ देखो आप बायंसी फोर्स अपन निकालेंगे, डेंसिटी ऑफ़ वाटर क्या है? वन थाउज़ेंड है, तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा? यहाँ से रख दो mass of a body, mass of a body ये रहा, मास ऑफ़ अ बॉडी कितना है? फोर किलोग्राम है, ठीक है, और divide by density of a body कितना है? फोर थाउज़ेंड है, तो यहाँ पर ये फोर थाउज़ेंड आ जाएगा। जी की वैल्यू कितनी है? टेन है। इस फोर से तो इस फोर को हटा दो और ये थ्री ज़ीरो से थ्री ज़ीरो को हटा दो, तो आंसर आपके पास कितना आ जाएगा? टेन न्यूटन। आया समझ में नहीं आया? आया? कर लोगे सॉल्व? ठीक है भाई, कुछ पूछना हो तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से करना है आपको ट्वेंटी सिक्स वाले क्वेश्चन को, ठीक है।
Yes.